दोस्तो जैसे ही सुम्बुल टोकिर खान को शालीन बानोट ने घर से बाहर निकाला तो वीकन का वार पर आते ही सल्मान खान ने शालीन बानोट से सबसे पहले ये क्यों कह़ए डाला कि शालीन ये सब तुम्हारी वज़ा से हुआ है सुम्बुल बाहर्थ सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी वज़ा से हुआ है साती साथ सलमान खान ने पूरे हिंदुस्तान के सामने यहां तक की सभी कंटेश्टन के सामने शालीन भानोड को ये भी कह डाला कि तुम क्या मुझे बेवकूफ समझते हो तुम जो ये बातें कह रहे हो तुम सभी को बेवकूफ बना सकते हो लेकिन सलमान खान को बेवकूफ नहीं बना सकते आपको बता दें कि वीकर्ण का वार पर इस बार सल्मान खान ने शालीन भानोड को ऐसी ऐसी बातें के डाली है कि शालीन का चहरत और शर्मक से लाली हो गया है ऐसे में आखिर क्यों सल्मान खान ने शालीन भानोड को ऐसा कहा कि तुम मुझे बेवकूर समझते हो चलिए आपको बताते हैं लेकिन इससे पहले चैनल पर ने हैं तो सब्सक्राइब कर लें साथ में गंटी के निशान को जरूर दबा दें जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि अब इस हफते की वीकंड कवार की पूरी की पूरी शूटिंग शुरू हो चुगी है ऐसे में जैसे ही सल्मान खान मंच पर आये तो सल्मान खान ने सबसे पहले नॉमिनेशन की बात शुरू कर दी इसके बाद जब बारी आई शालीन भानोड की तो सलमान खान ने शालीन भानोड से बुचा कि तुमने अपनी दोस्त यानि सुम्बल को नॉमिनेट क्यों किया था जिसके जवाब में शाली ने कहा कि सर मैंने सुम्बुल को इसलिए नॉमिनेट किया था क्योंकि पहले घर के अंदर मेरी अगर कोई सबसे अच्छी दोस्त थी तो वो सुम्बुल थी जब मैं घर के अंदर पहले दिन आया था तो सुम्बुल पहले दिन से ही मेरी दोस्त बन लेकिन अब वो मेरी दोस्त नहीं है अब वो मुझसे दूर हो चुकी है घर के अंदर ना तो वो मुझसे बात करती है न मेरे साथ उठती बैठती है यही वज़ा है कि मैंने उसे घर से बेगर होने के लिए नॉमिनेट किया जैसे ही सलमान खान ने शालीन भानोट का ये जवा सलमान खान तो गुस्ते से ही लाल होगे सलमान खान ने कहा कि आज सुम्बुल अगर तुमसे दूर हुई है तो ये सिर्फ तुम्हारी वज़ा से ही हुआ है क्योंकि तुमने क्या शालीन भानोट सुम्बुल टोगिर खान से दोस्ती निभाई थी तुमने क्या शालीन भान अब देखना ही होगा कि सलमान खान शालीन भानोट को इसको लेकर को इसको लेकर को बड़ी सदा तो नहीं दे देते हैं। आप इसको लेकर क्या कहना चाते हैं हमें कमेंट करें और बिग बॉस से जुड़ी हर एक लेटस न्यूज के लिए हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें